हाय फ्रेंड्स, आप सबको शालू का नमस्कार। वही कहानी आज फिर कंटिन्यूअस करेंगे, कल वाली कहानी। लड़की पसंद आ गई और घर में थोड़ा सा शादी का माहौल बनने लगा। जब लड़की पसंद आती है तो क्या करते हैं, सबसे पहले पंडित के पास जाते हैं, भटजी के पास जाते हैं, ये पूछने के लिए भाई कि दोनों का आ, मतलब आ, ग्रह मिलता है या नहीं, आ, ये पूछने के लिए पंडित के पास ज़रूर जाते हैं। लेकिन जो दिल्ली से लड़का आया था वो इन सब बातों पर बिल्कुल विश्वास नहीं करते थे। <laughs> बिल्कुल विश्वास नहीं करते थे। वो सोचते थे जो है वो ठीक है, हम पंडित के पास नहीं जाएंगे। लेकिन माँ मेरी जो थी आई तो वो तो भाग भाग के गई। फिर उसने पंडित को पूछ के आ गई, भाई ऐसे ऐसे शादी पक्की हो रही है, लड़के का नाम ये है, तारीख ये है, जन्म तिथि, समय पैदा होने का, ये सब वो पंडित के पास पूछ के आ गई। तो उन्होंने बताया कि ये जो आपकी लड़की है ये हिरन है और वो जो है लड़का वो चूहा है, तो इन दोनों का <laughs> आपस में बहुत अच्छे से मेल हो जाएगा, लड़ाई नहीं होगी। अच्छा, अगर ऐसे ही हर एक का पंडित के पास जाके आ, शादी होती है, कोई भी शादी बिना पंडित के पास मेरे को तो नहीं लगता नहीं होती है, लेकिन फिर डाइवर्स क्यों होता है? तो ये भी एक क्वेश्चन मार्क है। तो ऐसा हमारे इसमें कुछ नहीं, जो Murgod जी है वो उनके घर में कभी ऐसा ज़्यादा इन सब चीज़ों पर विश्वास नहीं करते। ग्रह है, तारे हैं, कुल है, पैदा होने का टाइम है और ये सब वास्तु है, इन सब चीज़ों का उनके घर में आज तक मेरे को इतने सालों में मैंने कभी नहीं देखा। तो ये सब हो गया। उसके बाद भाई अभी शादी की बात चल रही थी तो शादी के लिए कपड़े वपड़े तो लेने ही थे। तो लड़के वाले जो है वो साड़ी लेके आते हैं लड़की के लिए और लड़के वाले जो है वो लड़के को कपड़े दिलाते हैं। तो जो लड़का था वो बहुत समझदार था। <laughs> जो दिल्ली से लड़का जो आया 1974 में, वो बहुत समझदार था। उसने क्या किया, पहले ही दिल्ली में ही, क्योंकि वो हर बार आते थे दिल्ली से, साल में एक बार या दो साल में एक बार यहाँ आते थे। उनको दिल्ली में भी लड़की मिल सकती थी, लेकिन उन्होंने दिल्ली की लड़की पसंद नहीं की। वो गांव में आके, यहाँ हमारे कर्नाटक में आके, कर्नाटक की एक अच्छी कल्चर्ड लड़की उनको चाहिए थी। तो क्या हो गया, जब जब वो मतलब दो साल में एक बार आते थे तो अब लड़की पसंद नहीं आई, भाई छुट्टियाँ खत्म हो गई, फिर चले गए। ऐसे कई बार हो गया। कल लड़की देखने जाते थे, कभी कुछ प्रॉब्लम, कभी कुछ प्रॉब्लम, ऐसे ही चल रहा था। तो उनको थोड़ी सी उम्र में कम लड़की चाहिए थी। ये दो तीन जगह उन्होंने ऐसे ही किया कि भाई छोटी लड़की चाहिए, थोड़ा सेटल होने के लिए, थोड़ी चुस्त चाहिए, एक्टिव चाहिए, ऐसे करके। <laughs> तो फिर आ, क्या हो गया, आ, जब शादी के आ, साड़ी की बात आ गई तो वो लड़का चुस्त था, इसलिए कि जब जब वो दिल्ली से आए तो दिल्ली में ही शादी की साड़ी उन्होंने पहले ही खरीद करके <laughs> रखी थी। पहले लड़की पसंद करते हैं, फिर साड़ी लेते हैं, लेकिन इन्होंने क्या किया, पहले साड़ी पसंद की, green colour with magenta border की साड़ी पसंद की, जिसमें थोड़े पिकॉक का डिजाइन बना हुआ था, प्रियदर्शनी की बहुत अच्छी सुंदर साड़ी थी। वो साड़ी पहले ही लेके आ गए। तो आ, साड़ी आ, उन्होंने दे दिया, भाई साड़ी तो तैयार है, हम पहले लड़की देखने से पहले ही साड़ी, तीन साड़ियाँ या पांच साड़ियाँ थी, एक वाइट थी, एक कुछ डिजाइन में थी, एक पर्पल कलर था, ऐसे चार पांच साड़ियाँ उनके पास थी। तो उन्होंने साड़ी वाड़ी दे दी। अब शादी का जो मुहूर्त निकला वो नेक्स्ट डे ही था। <laughs> तो क्या करें, साड़ी तो मिल गई, लेकिन आगे क्या करना है, अभी उसके लिए ब्लाउज चाहिए, पेटीकोट चाहिए, मैचिंग सब कुछ तो चाहिए ना। तो साड़ी उन्होंने ला के दे दी कि भाई ये शादी की साड़ी है और आप इसको आ, मतलब लड़की के लिए रख लीजिए। तो आगे देखिए क्या होता है, शादी की साड़ी तो मिल गई, लेकिन साड़ी में और भी चीजें चाहिए ना, वो कहाँ से आएगी, और शादी का मुहूर्त जो है वो नेक्स्ट डे ही था। तो देखिए आगे की कहानी, और अच्छे आ, बहुत मजेदार कहानी है। ऐसी शादी किसी की नहीं हुई होगी जैसे <laughs> शालू की शादी हो गई। <laughs> तो इसके आगे फिर से कल मिलेंगे, एक इसी को आगे कंटिन्यूस करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। <laughs>